तो भाई लोग, prabhaas और prashanth neel की हाईली एंटिसिपेटेड फिल्म salaar का teaser रिसेंटली सुबह सुबह 5:12 पर रिलीज किया गया था। और भाई साहब prashanth neel ने एक्टर prabhaas को teaser में सिर्फ साइड से ही दिखाया है, फिर भी वो मोस्ट वायलेंट मैन लग रहे हैं। Teaser ने इंटरनेट पे धूम मचा दी है और मूवी लवर salaar की दुनिया को देखने के लिए अभी से ही पगला गए हैं। 1 मिनट 46 सेकंड के teaser में हमें बड़े बड़े इंडस्ट्रियल सेट्स, अफ्रीकन कलुए, साइड से prabhaas, Prithviraj सुकुमारन और TinuAnand हमें बवाल डायलॉग मारते दिख रहे हैं कि लायन, टाइगर, चीता, एलिफेंट बहुत डेंजरस होते हैं, पर जुरासिक पार्क में नहीं, क्योंकि वहां होते हैं डायनासोर्स, प्रीडिएटर। और उसके नेक्स्ट सीन में हमें salaar का डायनासोर देखने मिलता है, Prabhas the most violent man. और teaser एंड होते होते हम पृथ्वीराज सुकुमारन को देखते हैं पूरे काले कपड़ों में थ्रोन पर बैठे हुए। अब प्रोबेबली वो इस फिल्म के विलन हो सकते हैं। तो भाई लोग अभी सिर्फ अंदाजा ही लगाया जा सकता है, teaser देखकर नहीं बोला जा सकता कि कौन क्या होगा मूवी में, पर ये तो 100% फिक्स है कि ये KGF से कनेक्टेड है। मैंने teaser में कुछ तगड़ी चीजें नोटिस की हैं इसके कनेक्शन के बारे में, प्लस मैं अपनी थ्योरी भी दूंगा, शायद सही हो जाए। तो भाई लोग salaar के teaser में हम लोग ये वाला सीन देखते हैं कि जहां एक रास्ता है और आसपास के घरों और टंकी जैसी चीजों पर C516 लिखा हुआ है। तो भाई लोग ये पूरा सीन KGF 2 में भी था। तुम लोग ये वाली सीन देखकर अंदाजा लगा सकते हो दोनों के कनेक्शन का, जो कि ट्विटर पर किसी बंदे ने शेयर किया है। इसके अलावा salaar का teaser सुबह 5:12 पर रिलीज किया गया था और यही वो समय है जब KGF 2 में rocky bhai समुद्र में डूबा था। प्लस तुम्हें KGF 2 में ये वाला लड़का तो याद ही होगा जो अधीरा के सामने खड़ा है। अधीरा इसे मारता है या नहीं ये हमें KGF 2 में नहीं दिखाया जाता। और जब rocky bhai इसकी माँ को इसकी लाश दिखाता है वहां भी इस लड़के का चेहरा हमें देखने नहीं मिलता। अब हो सकता है कि यही लड़का आगे जाके हमें salaar में prabhaas बनता दिखे, क्योंकि salaar के स्टार कास्ट में भी इस लड़के का नाम है। अब इसमें मेरी थोड़ी सी थ्योरी ये है कि हो सकता है कि rocky bhai ने लड़के की बहादुरी देखकर इसे अपने साथ रख लिया हो और KGF 2 में जो 4 साल का गैप दिखाया गया था, यूरोपियन कंट्रीज में क्राइम के बारे में बताया गया था, अब हो सकता है कि rocky bhai ने इसी लड़के को अपना साम्राज्य बढ़ाने के लिए काम दिया हो, अपना सेनापति बना के भेजा हो। क्योंकि अगर तुम इंटरनेट पे salaar का मीनिंग सर्च करोगे तो तुम्हें देखने मिलेगा कि इसका मतलब सेनापति, फौजियों का नेता, सरदार होता है। और salaar के teaser में भी हम एक सेना देखते हैं। तो भाई लोग 1 मिनट 46 सेकंड के teaser में मुझे जो चीजें समझ में आई वो मैंने तुम्हें बता दी है। और अभी तो इसका teaser ही आया है, ट्रेलर आएगा तो और बातें करेंगे। जाते जाते बस इतना और सुन लो कि मूवी सितंबर 28, 2023 को आएगी। प्लस ये भी 2 पार्ट्स में रिलीज होगी। पहले पार्ट का नाम salaar part 1 ceasefire होगा।